अच्छा जी अ, सबसे पहले तो मुझे ये बता दें कि आप लोगों ने लीट कोड पर अकाउंट बना ली है अपने? हैंड रेज कर दें अ, जिन्होंने बना ली है। वेरी गुड तो फिर आप में से अ, किसी ने कोई क्वेश्चन प्रिपेयर किया है? कोई प्रेजेंट करना चाह रहा है आज? अच्छा कोई मसले वाली बात नहीं है। आप कोशिश किया करें कि आप अ, कम से कम एक क्वेश्चन जो है उसको प्रिपेयर करके आया करें। उसका तरीका स्टार्ट में ये है कि अगर आपको कोई क्वेश्चन समझ नहीं आता तो आप उसको गूगल पर सर्च कर सकते हैं, यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं और जो सॉल्यूशंस वहाँ पे अवेलेबल होंगे अ, उनसे जो है वो आप सीख भी सकते हैं, उनसे समझ सकते हैं और फिर उसको आप यहाँ सेशन में समझा सकते हैं। शुरू शुरू में आप ऐसे करेंगे तो आपको आहिस्ता आहिस्ता क्वेश्चन बाय क्वेश्चन ये चीज़ें जो है समझ आनी शुरू हो जाएंगी, ठीक है। और आप साथ साथ जो है फिर वो आपको क्वेश्चन जो है खुद भी सॉल्व करना शुरू कर देंगे। तो बेस्ट अप्रोच ये है कि आप जो अ, हर रोज़ यहाँ पर ये लास्ट वीक रखने का मकसद ही ये था कि आप सब भी इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। तो कोशिश किया करें कि आप भी प्रेजेंट किया करें। तो अ, तलहा आपका कोई क्वेश्चन है, कोई प्रेजेंट करेंगे आज?
जी सर।
चलिए मैं आपको राइट्स देता हूँ, आप कर लें, फिर उसके बाद अ, अगर कोई और किसी ने करना होगा तो ठीक है, नहीं तो फिर मैं कर दूंगा। मैंने आपको राइट्स दे दिए।
सर सिर्फ एक मिनट में ओपन कर लूँ ज़रा, मैं शेयर करता हूँ।
No issue, no issue, no worries. तब तक मैं ज़रा अ, ये दिखा दूं अपने न्यू मेंबर्स को कि आपने क्वेश्चन जो है वो किस तरह से इसका सोल्यूशन जो है वो ढूंढ सकते हैं अपने शुरू शुरू के क्वेश्चंस के लिए। तब तक आप ओपन कर लें। मेरी स्क्रीन शेयर हो रही है?
Yes sir.
अच्छा, ये मैंने कल भी दिखाया था आपको, ये लिस्ट है, लिस्ट ऑफ क्वेश्चंस है। फॉर एग्जांपल मैंने इनमें से कोई क्वेश्चन जो है यहाँ पर मैंने ओपन किया है क्लिक करके, तो मेरे पास मैंने ये थोड़ा सा बताया था कल, हमने क्वेश्चन भी किया था। इस साइड पे आपका क्वेश्चन होगा, एग्जांपल होगी, और इस साइड पर आपने अपना कोड लिखना है।
अच्छा तो इसमें देखें यहाँ पर ये डिस्कशन का एक टैब है। आप इस पर अगर क्लिक करेंगे ना तो आपको ये लोगों ने डिस्कशंस की हुई हैं, ये मुख्तलिफ सोल्यूशंस दिए हुए लोगों ने। किसी ने पाइथन यूज़ करके किया हुआ है, किसी ने सी प्लस प्लस यूज़ करके किया हुआ है, तो आप यहाँ सर भी इनके आंसर जो है वो देख सकते हैं। सेम क्वेश्चन उसने सी प्लस प्लस में किया और उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी जो है वो एन स्क्वायर की आ रही है। हो सकता है किसी ने ये देखे इस बंदे ने यहाँ पर जावा से किया हुआ है, ठीक है। तो आपको हर लैंग्वेज से रिलेटेड जो है यहाँ से भी आंसर मिल सकते हैं। आप उन क्वेश्चंस को, आंसर्स को ओपन करके, फॉर एग्जांपल मैं इसको अगर ओपन करता हूँ तो ये उसने कंप्लीट कोड लिखा हुआ है, ठीक है। तो आप यहाँ से भी इस कोड को समझ सकते हैं या फिर गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं और आप यूट्यूब पर भी जाकर सर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो शुरू शुरू में आप ऐसे दूसरे के कोड देखें, समझें यूट्यूब से या गूगल से, और इसको करना शुरू करें। फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है आप इसी में प्रोफिशेंट होते जाएंगे और आप क्वेश्चन जो है वो खुद भी सॉल्व करना शुरू कर देंगे, ठीक है। तो मैं अपनी स्क्रीन स्टॉप कर देता हूँ शेयरिंग, और तलहा आप अब आप शेयर कर लें अगर आपने ओपन कर लिया तो।
जी सर, मेरी स्क्रीन शेयर हो रही है?
जी जी, आपकी स्क्रीन शेयर हो रही है।
ओके, काफ़ी मज़े का क्वेश्चन है। जिगजैग कन्वर्जन है, स्ट्रिंग से रिलेटेड है, लेकिन स्ट्रिंग और एरे को एक जैसे ही ट्रीट किया जाता है, तो उसी तरीके से हम करेंगे इसको, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करते हैं कि क्वेश्चन का नंबर तो देख लिया कि सिक्स है और जिगजैग कन्वर्जन है। हमें उसने क्या क्या गिवन किया वो पढ़ लेते हैं, तो फिर उसको समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरह करके उसने बता रहा है हमें। यहाँ पे उसने कहा the string PayPal लिशरिंग, जो भी उसने मतलब स्ट्रिंग दी है, is written in a zigzag pattern on a given number of rows like this. आगे उसने बताया है कि you may want to display this pattern in a fixed font for better legibility, ठीक है। ये जस्ट उसने आगे लाइन बताई है कि बेटर रीडिंग के लिए ना आप फिक्स्ड फॉन्ट के अंदर कर सकते हैं, मतलब एक जैसे फॉन्ट के तरह में। ये नहीं कि पी के बाद ए छोटा आ जाए, वाई छोटा, उससे मतलब वाई भी छोटा लिख लें, सारे के सारे एक ही कैपिटल हैं तो कैपिटल में लिखे हैं, अगर जो से स्मॉल है तो स्मॉल अल्फाबेट में लिखे हैं। तो अब उसने किस तरह उसने कहा है कि जिगजैग पैटर्न के अंदर हमारी कन्वर्ट हुई है नंबर ऑफ रोज के अंदर, ठीक है। मैं अभी इसको जस्ट ये बता रहा हूँ कि ये जिगजैग के अंदर है, बाकी हम बाद में देखते हैं किस तरह जिगजैग में है। ये ये मैंने कहा कि ये एक जिगजैग है, इस तरह का है, ठीक है। लेकिन रिटर्न हमने किस तरह करना है, रिटर्न हमने रो वाइज रीड करना है, ठीक है।
यहाँ पे। मतलब पी ए एच एन फिर A P L S I इस तरह हमने करके रिटर्न करना है। रीड हमने इस तरह करके रिटर्न करना है, लेकिन जिग इस तरह क्रिएट करना है। ये काम हमने करना है। आगे उसने नीचे बताया कि write the code that will take a string and make this conversion given number of rows मतलब जितनी उसने रोज दी होगी ना, उतने के अंदर करेगा। अब इसको हम थोड़ा सा एग्जांपल से समझते हैं, उससे ज़्यादा क्लियर होगा। एग्जांपल नंबर वन जो है ना, उसने उसी को यहाँ पे ये सोल्व किया है, ठीक है? एग्जाम्पल नंबर वन को ये उसी का सोल्यूशन लिखा है। अब उसने यहाँ पे स्ट्रिंग एस दे दी है, रोज उसने क्या कहा है, तीन के अंदर आपने डिवाइड करना है इसको, ठीक है? अब रोज तीन के अंदर किस तरह डिवाइड होगी? हम जानते हैं कि इंडेक्सिंग कहाँ से स्टार्ट होती है, ज़ीरो से, वन से और मतलब टू। थ्री के अंदर कितने इंडेक्स होंगे? थ्री, ज़ीरो वन टू। तो ये कितनी रोज हो गई हैं? तीन रोज हो गई हैं। वन हम ज़ीरो को वन कंसीडर करेंगे, वन को टू और टू को थ्री, ठीक है? ये हमारा ये कंसीडर हो जाएगा। अब मजीद अब क्या करेंगे, हम वन बाय वन रीड करेंगे, ठीक है, एलिमेंट, और मैं यहाँ पे रोज क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है। मैं क्या कहता हूँ, ये ज़ीरो नंबर रो है, ये वन नंबर रो है और ये टू नंबर रो है। ये हमारे पास तीन जो सी है ना रोज जिसमें हमने ट्रीट करना है उस पूरे की स्ट्रिंग को, वो आ गई हमारे पास। अब इनिशियली जो सा हमारा जो सा इंडेक्स ज़ीरो से स्टार्ट होगा, ठीक है। अब मैं ना एक जो सा क्रिएट वेरिएबल कर लेता हूँ स्टेप का, ठीक है, स्टेप का वो कहाँ से स्टार्ट होगा, वो इनिशियली ये जो हमारी लोअर बाउंड है ना, लोअर लिमिट है, ज़ीरो है, उससे स्टार्ट होगा। और हाईली कहाँ तक जाएगा, वहाँ तक जहाँ तक हमारी ये इंडेक्स माइनस मतलब हायर इंडेक्स है, जो कि इन दिस केस ज़ीरो टू तक है। जब तक वो टू नहीं बन जाता तब तक वो इंक्रीमेंट होता जाएगा, जैसे ही वो टू होगा तो वो डिक्रीमेंट होता जाएगा, ठीक है। उसको हम समझते हैं किस तरह कर रहा है ये। First of all step zero है, मैंने रोज बता दी कि रोज हमारी जो डिवाइड होंगी उसने तीन रोज कहा था, तीन रोज से मुराद क्या क्या है, ज़ीरो है, वन है और टू है। ये हमारी डिवाइड हो गई है तीनों। यहाँ पे आप मैंने पहला एलिमेंट रीड किया जो कि क्या है, पी है। पी रीड किया और स्टेप को चेक किया तो वो क्योंकि ज़ीरो है और वो जो है हमारा इस रेंज से अंदर है, इस रेंज के अंदर है, ठीक है। इट मींस मैंने क्या किया, पी यहाँ पे राइट कर दिया, ठीक है, और स्टेप के अंदर वन का इंक्रीमेंट कर दिया। अब स्टेप क्या हो गया, स्टेप वन हो गया।
अब दोबारा से नेक्स्ट एलिमेंट रीड किया, ए आया, ए को मैंने रीड किया और ए भी जो सा हमारी ये इंडेक्सिंग जो है उसके अंदर आ रही है। इट मीन्स मैंने क्या किया, मैंने इसको भी इसके अंदर लिख लिया नीचे। दोबारा से आए वाई को रीड किया, वाई जब रीड किया तो वाई को हमने देखा तो टू जो सा वो भी अभी जो सा स्टेप भी इंक्रीमेंट हो गया था, तो टू भी जो सा हमारे इस इंडेक्सिंग के अंदर ही है, ठीक है, इंडेक्स है। तो इट मीन्स मेरे जो से एलिमेंट है ना वो जो से हमारे पास हो गए हैं, ठीक है। इधर तक अभी तीन एलिमेंट एडजस्ट हुए हैं। अब मैंने जो है ना दोबारा से अब जब थ्री होगा ना स्टेप, तो मैं ये चेक करूंगा क्या ये स्टेप जो सा थ्री इस रेंज के अंदर आ रहा है। अब क्योंकि ये रेंज के अंदर नहीं ना आ रहा, तो मैंने क्या करना है, मैंने स्टेप के अंदर से डिक्रीमेंट करना शुरू कर देना है, ठीक है। मतलब यहाँ से टू की बजाय टू से मजीद माइनस में जाना है मैंने, टू से अब वन में आ जाऊंगा, ठीक है। अब दोबारा से वन पे चेक करूंगा, पी जो सा है दोबारा से जब उठाऊंगा तो वन नंबर लाइन के ऊपर आके रख दूंगा। तो वन नंबर लाइन के सीध के ऊपर अगर हम यहाँ पे देखें तो वन नंबर लाइन हमारी ये बन रही है, ठीक है, ए के बाद। फिर दोबारा से जब मैंने दोबारा स्टेप में डिक्रीमेंट किया, ठीक है, यहाँ पे वन से जीरो हुआ, जीरो फिर रसीद के अंदर है। अब मैंने ए उठाया, ठीक है, ए जो सा मैंने अब जीरो वाली जगह पे रख दिया, तो यहाँ पे क्या आया, यहाँ पे मेरा ए आ गया। अब मैंने जीरो से मजीद जब मैं माइनस करूंगा तो ये माइनस में चला जाएगा, तो दोबारा से क्योंकि ये रेंज आउट ऑफ बाउंड हो रही है ना, तो मैंने क्या किया, जीरो को ये डिक्रीमेंट करने की बजाय दोबारा से इंक्रीमेंट करना शुरू कर दिया, ठीक है। यहाँ पे माइनस वन की बजाय जीरो से वन ऐड कर दिया, और दोबारा से जो है नेक्स्ट एलिमेंट मैंने उठाना है जो कि एल है, ठीक है, एल को मैंने वन वाली लाइन पे रख दिया। फिर मजीद मैंने इंक्रीमेंट किया, टू आया, ठीक है, टू के अंदर मैंने दोबारा से क्या किया, एलिमेंट उठाया क्योंकि टू अंदर ही था तो आई रख दिया। अब दोबारा से वही काम जो सा ऊपर यहाँ पे चेक किया, टू में प्लस वन जब किया तो थ्री क्योंकि ज्यादा हो जाना था, तो मैंने क्या किया, दोबारा से डिक्रीमेंट करना शुरू कर दिया वन पे, तो दोबारा से मेरा एस जो है वो वन नंबर वाली लाइन में आ जाएगा। तो नेक्स्ट जब दोबारा से हम एस भी हमारा हो गया, एच को जब उठाया पहले डिक्रीमेंट हुआ था, ठीक है, एच को उठाया तो एच क्योंकि जीरो जो है अंदर ही है तो एच यहाँ पे आ गया, ठीक है। दोबारा से माइनस में चला जाएगा तो हमने माइनस में नहीं जाना क्योंकि इस रेंज के अंदर अंदर रहना है, तो दोबारा से वन इंक्रीमेंट हो जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे मेरा जो सा आई आ जाएगा दोबारा से, ठीक है। फिर जब मैं दोबारा से इंक्रीमेंट मजीद करूंगा टू हो जाएगा, तो टू के अंदर आर आ जाएगा।
ये हमारा एच भी हो गया आई भी हो गया आर भी हो गया। बाकी जो से I N और जी बचा। टू क्योंकि दोबारा से रेंज अपर बाउंड पे पहुँच गया है, ठीक है? तो दोबारा से क्या किया, मैं इधर ये साइड पे लिख रहा हूँ, दोबारा से नेगेटिव की तरफ़ चले जाना है, ठीक है? टू में से माइनस वन किया तो वन बचा तो वन वाले इंडेक्स के ऊपर आई रख दिया यहाँ पे। फिर दोबारा से माइनस किया तो ज़ीरो बचा, ज़ीरो वाले इंडेक्स के ऊपर जो ना हमारे पास नेक्स्ट एलिमेंट एन था उसको रख दिया। एंड जब दोबारा से माइनस करेंगे, क्योंकि वो दोबारा से माइनस के अंदर जा रहा था, ज़ीरो से माइनस वन करेंगे तो माइनस वन आएगा, तो हमने माइनस में नहीं जाना, दोबारा से रेंज को अंदर लाने के लिए वन कर देना इसको, ठीक है? तो ज़ीरो से वन हो जाएगा। तो ये क्या होगा, ये हमारा जी यहाँ पे आ गया वन नंबर वाली लाइन के ऊपर, ठीक है? ये जो सी आ रही है वैल्यूज, ये वो रो नंबर्स आ रहे हैं कि ज़ीरो आएगा तो इट मीन ज़ीरो वाली लाइन के ऊपर वो एलिमेंट प्लेस करना है, वन आएगा तो इट मीन्स वो वन वाली लाइन पे प्लेस करना है, टू आएगा इट मीन्स वो टू वाली लाइन पे प्लेस करना है। तो एंड पे ये जो सी हमारे पास स्ट्रिंग बन रही है ना, ये हमारे पास एक जिगजैग बन रही है, ये पहले नीचे को जा रहा है, ये उसका ऊपर जा रहा है, फिर नीचे आ रहा है, फिर ये जा रहा है ऊपर को, फिर ये, और इस तरह ये एक जिगजैग क्रिएट हो रहा है, ठीक है। लेकिन रिटर्न करने वक्त रिटर्न करने वक्त हमने क्या करना है, पहले जो ज़ीरो वाली लाइन के ऊपर सारे एलिमेंट है ना उनको कंकैटिनेट कर देना साथ, पी ए एच, फिर एन, फिर ए, फिर दोबारा पी है, फिर एल है, फिर एस है, फिर डबल आई है, फिर जी है, फिर वाई है, फिर वाई के बाद आई है दोबारा से, और फिर आर है। तो जो ना रिटर्न करवाना है वो हमने रो वाइज करवाना है कि ज़ीरो वाले के ऊपर जो पहले पड़े हैं वो सारे इकट्ठे आ जाएं, फिर वन वाले के ऊपर सारे आ जाए, और फिर टू वाले के ऊपर सारे आ जाए। हमने इस तरह करना है। लेकिन जिगजैग बनाने वक्त जिगजैग बनाने वक्त हमने एलिमेंट्स उठाने हैं, लेकिन रो के अंदर डिवाइड करते जाने हैं, ठीक है। ये बाकी ये किस तरह कर रहे हैं ये हम कोड के अंदर समझते हैं कि ये किस तरह कर रहे हैं, कि इसको कंट्रोल किस तरह करना है। बाकी क्वेश्चन क्लियर है कि करना क्या हमने।
जी क्लियर।
ओके, एग्जाम्पल नंबर फोर जो से टू है ना उसके अंदर just number of rows four है, वर्ड वही है, तो काम वही हमने किया है, ठीक है, यहाँ पे भी। लेकिन क्योंकि फोर का क्या मतलब है, ज़ीरो वन टू और एक हायर जो सा इंडेक्स होगा वो थ्री होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो सा ज़ीरो के ऊपर जो भी एलिमेंट मतलब ज़ीरो के लिए, वन के लिए, टू के लिए, थ्री के लिए, जब भी हायर लिमिट पहुंचेगी तो हमने माइनस करना शुरू कर देना है, लोअर लिमिट पहुंचेगी तो प्लस करना शुरू कर देना है। बस ये दो कंडीशंस याद रखनी है कि लोअर लिमिट के ऊपर प्लस करना शुरू कर देना है।
लोअर लिमिट आएगी तो ऐड करना शुरू कर देना उसमें, अगर अपर लिमिट आएगी तो उसमें से माइनस करना शुरू कर देना। ठीक है, ये दो बातें बस याद रखनी है, बाकी इजी सा काम है।
अच्छा, और ये जो हम स्पेस हम जब बीच में डालेंगे वो मतलब लाइक जो स्वैप करेंगे हाँ।
नहीं, ये ये स्पेस नहीं डाल रही, ये स्पेस नहीं डाल रही,
अच्छा ठीक।
ये ना जस्ट उसने शो करने के लिए डाल ली है, बट स्पेस नहीं डाल रही, जस्ट उसने शो करने के लिए कि ये एक जिगजैग इस तरह बन रहा है, ये इस तरह, बट स्पेस नहीं डाल रही बीच में।
सही है। तो फाइनल आउटपुट जो आएगी उसकी शक्ल किस तरीके की होगी? अच्छा ये जो ऊपर दिया हुआ है आउटपुट ठीक ठीक है।
फाइनल आउटपुट जो आएगी हमारे पास वो क्या होगी, पहले हम जीरो नंबर रो के ऊपर जितने भी एलिमेंट्स होंगे ना उनको आपस में कंकैटिनेट करवा देंगे। जैसा कि इस वक्त अगर हम देखें पी आई एन है जीरो वाले के ऊपर, हमने क्या किया पी आई और एन को सबसे पहले रख लिया, कंकैटिनेट करवा दिया आपस में। वो हालांकि ऑलरेडी हुए होंगे लेकिन मैं कह रहा हूँ कि कंकैटिनेट हमने करवा दिया। ठीक है, वन नंबर वाली रो के ऊपर कितने एलिमेंट है, ए एल एस आई और जी। हमने इसके साथ ना ये पिन के साथ ए एल एस आई और जी ये वाले वर्ड भी कंकैटिनेट करवा दिए। हम इसको अगर कंपैरिजन करें तो ये हमारा कोड साथ साथ बन रहा है वैसे का, पिन के साथ A L S I G, फिर वाई ए एच आर जो कि ये आ रहा है, फिर पी और आई जो कि ये आ रहा है।
ठीक हो गया। ठीक हो गया। ठीक है वो
ठीक है, Y A H and R और देन पी एंड आई, ये वाले सारे एलिमेंट इस तरह आ जाएंगे।
ठीक हो गया।
ठीक है, और क्योंकि एग्जाम्पल नंबर थ्री तो इजी सी है कि अगर रो ही एक है तो इट मीन्स बेशक जितना मर्जी वर्ड बड़ा होता, बेशक हम ये पूरे का पूरा वर्ड भी डालते, लेकिन अगर रो ही एक होती तो उसने एज इट इज ही आ जाना था। ठीक है ना,
ठीक है ऐसे ही।
तो बेस केस हमारा जो सा वो ये बन गया एग्जाम्पल नंबर थ्री का। तो बेस केस को हमने यहाँ पे कंसीडर कर लिया कि अगर रो ही एक है तो इट मीन्स वही की वही स्ट्रिंग रिटर्न करवा दो, कोई काम नहीं करना हमने। ठीक है, बेस केस तो हमने राइट कर लिया। बाकी जो सी है ना, बाकी मैं किस तरह कंट्रोल कर रहा हूँ उसका मैं बताता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने कहा कि ये जो सी हमने इसको रोज में डिवाइड कर लेना है। ठीक है, तो मैं उसके लिए क्या कर रहा हूँ, एक ना अरे क्रिएट कर रहा हूँ स्ट्रिंग टाइप की, जिसके अंदर स्ट्रिंग्स होंगी। ठीक है, अब ये जो सी है ना इसको मल्टीप्लाई करवा रहा हूँ टोटल नंबर ऑफ रोज के साथ, नंबर ऑफ रोज जितनी भी उसने दी होंगी। ठीक है, लेट से उसने पहली दफा तीन दी थी ना, तो इट इसके इस सेंटेक्स के ऊपर तीन एम्प्टी स्ट्रिंग वाली ना एक अरे बन जाएगी। ये बीच में स्पेस नहीं है अभी, जस्ट एम्प्टी है ये भी। ठीक है, स्पेस नहीं है बीच में, ये साथ जुड़ी हुई है।
तो ये जो सी है ना हमारे पास इस तरह की एक अरे बना के दे देगा। अगर रो नंबर ऑफ रोज थ्री है तो थ्री के अकॉर्डिंगली ये बन जाएगी, फोर होंगी तो एक और आगे साथ जुड़ जाएगी, ठीक है। तो अब जो सी ये रोज की बात कर रहा था ना मैं कि ये रो नंबर जीरो है, ये रो नंबर वन है, ये रो नंबर टू है और ये रो नंबर थ्री है, ठीक है। तो ये जो सी है ना indexing row number one two one two और थ्री सो होना है, ठीक है। ये हमारी रो नंबर वन कंसीडर होगा पूरा जीरो इंडेक्स जो है इसका। ये रो नंबर वन जो है पूरी रो नंबर वन कंसीडर होगी, रो नंबर टू जो है पूरी रो नंबर टू कंसीडर होगी, ठीक है। ये क्लियर हो गया ये वाले कि किस तरह हम इसको कंसीडर कर रहे हैं।
जी।
नो, अब हम क्या कर रहे हैं, मैंने कहा कि स्टेप जो सा क्योंकि लोअर इंडेक्स हमारा जीरो से स्टार्ट होता है, ठीक है, तो जीरो से स्टार्ट करना है, ठीक है। हायर इंडेक्स हमारा क्या होता है, वो जो भी टोटल नंबर ऑफ रोज होंगी उसमें से माइनस वन करेंगे तो वो हायर इंडेक्स आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आ गया, अगर फोर है फोर माइनस वन करेंगे तो थ्री इसका हायर इंडेक्स है, ठीक है। नेक्स्ट हमने क्या किया, हमने ये तो काम चेक कर लिया कि इसका हायर इंडेक्स ये है और लोअर इंडेक्स इसका ये है, ठीक है। मजीद हमने ये चेक करना है कि अब जाहिर सी बात है इसके अंदर जो से बाकी इंडेक्स भी तो आ रहे हैं ना, तो इसको हमने कंट्रोल किस तरह करना है, ठीक है। उसका हमने इवन ओड का कोड हमने सामने किया है कि इवन नंबर अगर मेरे पास टेन है तो हम उसका मॉडुलस लेते होते हैं किसके साथ, टू के साथ, तो वो क्या करता है, वो हमें जो सा जीरो रिटर्न करता है, ठीक है।
इक्वल टू ज़ीरो। जी।
तो it means ये जो सा डिविजिबल बाय इसके आ, मतलब आ, इन, आ, ये नंबर डिविजिबल बाय टू है तो इसलिए जीरो रिटर्न कर रहा है, ठीक है। तो अगर मैं ये कहता हूँ कि यहाँ पे जो से ये रोज है, टोटल नंबर ऑफ रोज कितनी है, फोर है, तो उसका इंडेक्सिंग किस तरह काउंट होनी है, जीरो वन टू और थ्री, ठीक है। हायर इंडेक्स कौन सा है, वो थ्री है, लोअर इंडेक्स कौन सा है, वो जीरो है। अब मैं ये कहता हूँ कि यहाँ पे जो सा हायर इंडेक्स है, ठीक है, वो मेरा ये जिस तरह हमारा टू है, लिमिट है ना इवन नंबर की, कि वो टू से डिवाइड होगा जो सी हायर लिमिट है उसकी, ये नहीं होगा या वन और टू नहीं, हम हायर लिमिट उसकी बात करती हैं कि टू से डिवाइड होगा इवन नंबर है तो, ठीक है, उसके ये वाले नहीं काउंट कर रहे होते भी, ठीक है ना। तो वही कोड हम इसके अंदर यूज करने लगे हैं कि हम जो सा इंडेक्स होगा ना, इंडेक्स उसका हम क्या करेंगे, ये जो सा हमारा जीरो इंडेक्स है उसको हम डिवाइड मॉडुलस उसका लेंगे किसके साथ, एवरी टाइम जो भी इसकी हायर लिमिट होगी, ठीक है। हायर लिमिट क्या है, थ्री है, अगर वो जीरो के इक्वल दे देता है, ठीक है, तो it means वो रेंज के अंदर ही आ रहा है, ठीक है। लेकिन अगर वो रेंज से मतलब वन अगर हम करें इसको, तो ये क्या होगा, ये भी रेंज के अंदर ही आ रहा है, ठीक है। इसके लिए साथ जो है ना आउट ऑफ बाउंड का वेरिएबल क्रिएट किया है, ठीक है, उसको भी हम देखते हैं कि वो किस तरह कंट्रोल होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने क्या किया, ये मैंने जस्ट बताया कि इवन नंबर की हमने कंडीशन लगाई है इवन नंबर की बेस के ऊपर। माइट भी अगर वो टू रोज होता तो यहाँ पे टू आता, क्योंकि थ्री रोज था तो थ्री आ रहा है, ये फोर रोज था तो थ्री आ रहा है, अगर थ्री होता तो टू आना था यहाँ पे। मतलब जितनी रोज होगी उससे एक नंबर कम से हमने उसका ना मॉडुलस लेना है हमने यहाँ पे। ये मैंने कह दिया कि स्टेप जीरो से इनिशियलाइज हो रहा है, ठीक है, हमने ये जीरो से इनिशियलाइज कर लिया। इनिशियली मैं ये सपोज कर रहा हूँ, ये जो सा मेरे पास एग्जाम्पल नंबर टू को मैं ड्राई रन करने लगा हूँ, मैं इनिशियली ये सपोज कर रहा हूँ कि जो जो सा मेरे पास आउट ऑफ बाउंड है, मेरी जो सी पॉइंटर था ना स्टेप, ये आउट ऑफ बाउंड है, इनिशियली सपोज कर रहा हूँ, ठीक है। मैंने उसको ट्रू रखा है कि इनिशियली मैं सपोज कर रहा हूँ वो आउट ऑफ बाउंड है। ये इन्यूमरेट क्या करता है, इन्यूमरेट मुझे ना एक अरे जो सा ना डिक्शनरी रिटर्न करके देता है। जिस तरह एक डिक्शनरी होती है ना, की वैल्यू पेयर उसमें होता है, डिक्शनरी तो नहीं रिटर्न करके देता है, एक टप्पल की तरह रिटर्न करके देता है। किस तरह कि मेरा जो सा ये पी है, पी का क्या इंडेक्स है स्ट्रिंग के अंदर, जीरो है, ए का वन है, वाई का टू है, पी का दोबारा से थ्री है। तो ये मुझे इस तरह एक रिटर्न करके देगा कि जीरो वाला जो सा वो पी है, फिर जो सा वन नंबर पे है वो ए है, ठीक है, फिर जो सा मेरा टू नंबर के ऊपर है वो वाई है, फिर मेरा जो सा थ्री नंबर के ऊपर है वो दोबारा से पी है। तो ये मुझे जो इन्यूमरेट फंक्शन है ना, ये इस तरह रिटर्न करके देगा पूरी की पूरी स्ट्रिंग को, ठीक है। इसको हम रन करके जस्ट देख लेते हैं कि ये इसी तरह रिटर्न कर रहा है कि नहीं। प्रिंट नहीं किया, just a minute, just a minute. ये जो है ना मैंने वेरिएबल में स्टोर किया है, इसको मैं ऊपर यहाँ पे प्रिंट वही चीज कर रहा हूँ, ठीक है। इंडेंट, ओ ओके, ठीक है, ये वाली मैं बात कर रहा हूँ इन्यूमरेट फंक्शन की, ठीक है। वो क्या कर रहा है, ये मुझे इस तरह का ना एक लिस्ट क्रिएट करके दे रहा है जिसके अंदर टपल्स है। जीरो के ऊपर पी है, वन के ऊपर ए है, टू के ऊपर वाई है। सेम एज इंडेक्सिंग करके मुझे दे रहा है कि किस किस इंडेक्स पे कौन कौन सा एलिमेंट पड़ा हुआ है, ठीक है। ये मुझे ये चीज रिटर्न करके दे रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो ये मेरे पास एक अरे इस तरह की आ जाएगी मेरे पास इन्यूमरेट फंक्शन की, जो कि मैं ए के अंदर स्टोर कर रहा हूँ, ठीक हो गया।
अब मजीद हम इसको देखते हैं। तो इनिशियली स्टेप ज़ीरो से किया है और आउट ऑफ़ बाउंड ट्रू किया है, सपोज़ किया है, ठीक है। तो ये मेरा ज़ीरो वाला, ये वन वाला और ये टू वाला और ये थ्री वाला, ठीक है। मैं इसको रन भी कर लेता हूँ ताकि हम उसके साथ साथ ना कंपैरिजन करते जाएँ, तो ज़्यादा इजी रहेगा। ये इसको थोड़ा सा ना, ओके, ठीक है, इसमें से स्पेस कम कर ले, ठीक हो गया। यहाँ पे ये मेरे पास कोड है सारा जो सा हमारा इतना काम कर रहा है, मेनली जो काम कर रहा है, ठीक है। इसको हम साथ साथ ड्राई रन करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने क्या किया, मैंने यहाँ से एलिमेंट उठाया, ठीक है, जो कि ये है, पूरे का पूरा ये चीज़ मैंने उठानी है, ठीक है। एक पूरा टप्पल मैं उठाया, उसका जीरो जो सा है क्योंकि पहले नंबर पे है वो इंडेक्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, जो सा करेक्टर है वो सी एस से रिप्रेजेंट कर रहा है जो कि पी है। इन ए का मतलब ये है कि कौन सी अरे के अंदर है, ठीक है, मतलब उसका नाम मैंने ए रखा है तो इस वजह से उस, वो अरे है एक, ठीक हो गया। तो पहला इंडेक्स होगा और दूसरा करेक्टर होगा, ये बस याद रखना है। अब पहला इंडेक्स था तो जीरो और करेक्टर क्या है वो पी है। तो मैंने क्या किया, जो सा भी इंडेक्स था ना उसके ऊपर पहला एलिमेंट काट दिया उसके ऊपर। यहाँ पे जो सारा मेरे पास ये जीरो नंबर इंडेक्स के ऊपर मैंने पहले बता दिया कि total number of rows four four थी, it means four इसके एम्प्टी ब्लॉक्स बनेंगे, one two three and then four, ये मेरे पास फोर ब्लॉक्स बन गए, ठीक है, जीरो वन टू और थ्री, ठीक हो गया। यहाँ पे मैंने क्या किया, क्योंकि ये जीरो इंडेक्स था ना, तो जीरो इनिशियली कहाँ पे है वो मेरा इसके रेंज के अंदर ही आ रहा है, तो मैंने साथ ही जो क्या किया, ये वाला जो एलिमेंट था ना, करेक्टर था, उसको कंकैटिनेट करवा दिया जिगजैग अरे के इस स्टेप के ऊपर, ठीक है। स्टेप की वैल्यू जीरो थी, जिगजैग क्या है, जिगजैग मेरी अरे का नाम है जो कि मैंने ये एम्प्टी क्रिएट की है, तो जिगजैग के जीरो वाले इंडेक्स के ऊपर कंकैटिनेट करवा दो, क्या ये करेक्टर, it means ये क्या करेगा, यहाँ पे पी कंकैटिनेट करवा देगा। जब हम यहाँ पे एम्प्टी के साथ कोई करेक्टर कंकैटिनेट करवाते हैं तो वो क्या करता है, वो जो भी करेक्टर होता है उस उसी को मतलब एम्प्टी के, की जगह पे रख देता है, इस तरह हो जाता है हमारा, ठीक है। तो इसने ये काम हमारा कर लिया इतने कोड ने। फिर मजीद चेक किया कि यार, मजीद ये चेक किया कि हमारा कहीं जो सा ये आउट ऑफ बाउंड था, अब उसको हम चेक करने लगे हैं। ये इंडेक्स की जगह मैंने जीरो ही रखा, ठीक है, जो का इंडेक्स था। नंबर ऑफ रोज मैंने बताया कि हमने ऑलवेज किससे करना है, मॉडल्स लेना है मैक्सिमम वाले वाले नंबर से। इस केस के अंदर फोर माइनस वन किया थ्री आएगा, तो ऑलवेज हमने क्या करना है, इसका जो है ना max four minus one three से मॉडुलस लेना है। तो जीरो जब मॉडुलस थ्री का लेंगे, जीरो मॉडुलस थ्री, तो वो क्या करेगा, वो क्योंकि ज़ीरो ही देगा आंसर, ठीक है ना, ये हमारा ज़ीरो आंसर आएगा। तो क्योंकि ये आउट ऑफ बाउंड में नहीं है ना, तो वो क्या करेगा, इसको ट्रू कर, ट्रू की बजाय फॉल्स कर देगा, क्योंकि इनिशियली हमने सपोज किया कि ये आउट ऑफ बाउंड है, लेकिन क्योंकि ये नहीं है तो हमने इसको क्या कर दिया, इसको फॉल्स कर दिया कि आउट ऑफ बाउंड नहीं है, अभी हम अंदर ही हैं, ठीक है। तो ये ट्रू की बजाय फॉल्स हो गया, मैंने यहाँ पे आउट ऑफ बाउंड को फॉल्स कर दिया, तो ये अब इसकी वैल्यू यहाँ ट्रू की बजाय अब अपडेट होके फॉल्स हो गई है, ठीक है। मैं उसको एफ के साथ शो कर रहा हूँ। फिर मेरी मजीद कंडीशन चेक होगी, ठीक है। कौन सी कंडीशन चेक होगी, ये वाली, ठीक है। If not out of bound, not क्या कर रहा है, आउट ऑफ बाउंड की जो मेरी वैल्यू है ना उसको उल्ट कर रहा है। आउट ऑफ बाउंड की वैल्यू तो यहाँ अपडेट हो गई थी ना, फॉल्स हो गई थी, तो फॉल्स का उल्ट क्या होता है, ट्रू। इट मीन्स मेरा स्टेप मजीद आगे होना चाहिए, ठीक है। मतलब हमारा जो सा इनिशियली मैं कह रहा था कि मैं सपोज कर रहा था कि जीरो आउट ऑफ बाउंड है, लेकिन मैंने चेक किया जीरो तो इन बाउंड है, तो मैंने उसको अपडेट कर दिया, नहीं जी ये ट्रू नहीं है, आउट ऑफ बाउंड नहीं है, बाउंड्री के अंदर ही है, तो मैंने उसको फॉल्स कर दिया, ठीक है। तो अब मैंने फॉल्स, क्योंकि ये कंडीशन मैं रन करनी थी ना स्टेप को, तो इस वजह से मैंने उसका नॉट लिया है कि स्टेप जो है ना उसको इंक्रीमेंट करे। तो स्टेप के अंदर अब क्या आ जाएगा, स्टेप के अंदर मजीद एक जीरो की बजाय एक का इंक्रीमेंट हो जाएगा और वो वन बन जाएगा, ठीक हो गया। तो एल्स क्यों चलेगा नहीं, क्योंकि इफ चल गया है, इसके अकॉर्डिंगली इफ चल गया तो एल्स नहीं चलेगा। तो मेरा जो है कोड है दोबारा से फॉर लूप के ऊपर आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। दोबारा से अब मेरा जो है एलिमेंट उठाया जाएगा ना, वो अब मेरा एलिमेंट ये वाला उठाया जाएगा, ये वाला वन का और ए वाला करेक्टर, ठीक है। अब मैंने इनिशियली जो सा जो भी वैल्यू होगी उसको कंकैटिनेट मैंने करवा दिया। वन के ऊपर क्या है, कुछ भी नहीं था, तो ए पर है तो ए को मैंने यहाँ पे कंकैटिनेट करवा दिया, जो कि अब यहाँ पे ए आ गया। अब मैंने वन को चेक करना है, कहीं वन तो नहीं आउट ऑफ बाउंड हो गया, तो यहाँ पे दोबारा से काम वही चेक किया। वन जो है, क्या ये कंडीशन ट्रू हो रही है, वन मॉडुलस थ्री दे रहा है, क्या ये कंडीशन ट्रू हो रही है?
नहीं होगी आई थिंक.
जी ये नहीं होगी, क्योंकि अगर वन मॉडुलस थ्री लें तो इसका रिमाइंडर जो है वो वन आता है, ठीक है।
जी।
मतलब थ्री जीरो जीरो होगा तो वन माइनस वन करेंगे तो ये रिमाइंडर होता है हमारा नीचे वाला। तो ये जो है ना ये जीरो नहीं आ रहा, ये वन आ रहा है, तो इट मीन्स ये कंडीशन ट्रू ही नहीं होगी। इसका मतलब क्या है, हमारी जो सी आउट ऑफ बाउंड्री पे हम अभी भी नहीं पहुंचे, ठीक है। तो वो फॉल्स का फॉल्स ही पड़ा है। यहाँ पे मैंने जो सा ये फॉल्स किया है ना इसको, ये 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 नीचे चला गया। ये मैंने इसको फॉल्स किया था तो ये अभी भी फॉल्स का फॉल्स ही रहा है, ठीक है? तो अब दोबारा से हमारा क्या होगा, ये कोड रन नहीं होगा इफ़ ये वाली इफ़ तो नेक्स्ट if check check होगी, ठीक है? आउट ऑफ़ बाउंड फॉल्स था, फॉल्स का नॉट लिया तो ट्रू हो गया, तो स्टेप में मजीद इंक्रीमेंट एक हो गया, तो टू वन की बजाय वो अब टू हो गया, अब हमारे पास टू आ गया है, ठीक है? अब दोबारा से हमने सारा काम वही चेक किया, ठीक है? पहले हमने टू नंबर जो सा यहाँ से एलिमेंट उठाया, यहाँ पे मैंने ये एलिमेंट उठाया टू और वाई, तो मेरे पास इंडेक्स के अंदर टू आ गया और वाई आ गया करेक्टर के अंदर। मैंने टू वाले इंडेक्स के ऊपर ये वाला जो भी करेक्टर था इसको करवा दिया, अपेंड करवा दिया, मैंने उसको अपेंड करवा दिया उस जगह पे, ठीक है, कंकैटिनेट करवा दिया। अब कंकैटिनेट करवाने के बाद मैंने चेक किया क्या ये टू कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरी बाउंड्री के ऊपर पहुँच गया है। तो दोबारा से हमारी ये वाली कंडीशन चेक हो गई कि टू का मॉडुलस लेंगे किसके साथ, हमेशा कंडीशन वही रहेगी कि जो सी हायर वाली लिमिट है उसके ऊपर। टू का मॉडुलस लिया थ्री के साथ, तो ये क्या कंडीशन ट्रू होती है?
नहीं, ये भी नहीं होगी।
ये भी नहीं हो रही। It mean हमारा इफ़ वाला दोबारा से नहीं आउट रन होगा। दोबारा से ये चेक करेंगे तो ये आउट ऑफ बाउंड फॉल्स था, फॉल्स का नॉट हो जाएगा, नॉट लेंगे तो तो दोबारा से हमारा स्टेप क्या हो गया, थ्री हो गया। ठीक हो गया ना। अब क्या हुआ, अब हमारा पहले तो वही जो सा काम, पहले यहाँ से एलिमेंट उठा लिया, ठीक है, क्या क्या एलिमेंट आया, थ्री और पी आया, थ्री और पी आया। अब हमने क्या करना है, अब हमने थ्री वाले इंडेक्स के ऊपर पहले करेक्टर को तो कंकैटिनेट करवा दिया, ठीक है, रो के ऊपर जाके रख दिया। अब हमने दोबारा से यही चेक करना है, क्या ये थ्री जो है हमारी अपर लिमिट को पहुँच गया है। थ्री का मॉडुलस लें हम थ्री के साथ, ठीक है, क्या ये अपर लिमिट को पहुँच गया है, हायर लिमिट को, तो थ्री मॉडुलस थ्री जीरो आ जाता है, ठीक है। अगर हम इसका लेना थ्री वन जार थ्री, तो थ्री में से थ्री माइनस करें तो ये हमारा जो है एंड पे जीरो आ गया रिमाइंडर, ठीक है। तो ये हमारी कंडीशन इस दफा ट्रू हो गई है, it mean हम आउट ऑफ बाउंड हो गए हैं, ठीक है। तो हमने क्या किया, हमने जो सा ये आउट ऑफ बाउंड था ना उसका दोबारा से नॉट ले लिया, मतलब पहले फॉल्स था तो फॉल्स का नॉट लेंगे तो वो ट्रू हो जाएगा, तो वो क्या हो गया, वो ट्रू हो गया कि आउट ऑफ बाउंड पे पहुँच गया हम, ठीक है। तो अब हमारा आउट ऑफ बाउंड हो गया, तो अब ये वाली कंडीशन तो रन हुई है, लेकिन अगर हम इसका बात करें तो ट्रू का जब नॉट लेंगे तो फॉल्स हो जाएगा, तो ये कंडीशन नहीं रन होगी। तो क्योंकि ये नहीं रन हो रही तो इफ का बजाय एल्स रन होगी, तो एल्स स्टेप में से क्या करेंगे, एक माइनस करना शुरू कर देंगे, थ्री से माइनस टू पे चला गया, ठीक है, थ्री माइनस वन किया तो टू बन गया वो, ठीक है, इतना क्लियर है।
मैं इसको इरेज करता हूँ ताकि थोड़ा सा ना क्लियर हो जाए। यहाँ पे जो से आंसर्स बने हैं ना हमारे पास अभी तक, वो हमको लिख लेते हैं। हमारे पास ये जो सी अरे आंसर वाली बन रही है वो अभी तक यहाँ पे पी आया है, ठीक है। ये मैं ना अब ये कोमे लगाने की बजाय ना जस्ट एलिमेंट्स लिख रहा हूँ, ठीक है, वाई और देन दोबारा से पी आ रहा है, ठीक है। स्टेप की वैल्यू क्या हो गई है, स्टेप की वैल्यू दोबारा से टू हो गई है, ठीक है। मैं स्टेप जहाँ पे एस लिख लेता हूँ, स्टेप जो सा वो हमारा टू हो गया है, और जो सी आउट ऑफ बाउंड है वो दोबारा से क्या हो गया, ट्रू हो गया है, ठीक है। आउट ऑफ बाउंड को मैं आउट ऑफ बाउंड लिख रहा हूँ, ठीक है। तो वो हमारा दोबारा से क्या हो गया, ट्रू हो गया। ये हमारे अभी तक जो है ना सारा कोड इतने ने काम किया है और आंसर आया है, और ये चार वैल्यूज हमारी अभी एग्जीक्यूट हुई हैं। ये इसको इरेज कर देते हैं, ठीक है। अब हम मजीद क्या देखेंगे, कंडीशंस वही हैं same as it as it is ही, ठीक है। हमने बस ये चीजें देख ली है ना कि आउट ऑफ बाउंड अब कब ट्रू हुआ है और कब फॉल्स हुआ है, बाकी अब इजी सा कोड है, ठीक है। अब क्योंकि ट्रू दोबारा से आउट ऑफ बाउंड हो गया है, ठीक है, हमने पहले करेक्टर उठाया दोबारा से, यहाँ से ये फोर और ए उठाया, ठीक है। यहाँ पे क्या आगे इंडेक्स की जगह फोर, करेक्टर की जगह ए, ठीक है, कंकैटिनेट करवा दिया, ठीक है। कंकैटिनेट कहाँ पे करवाना है, पहले हमने क्या किया, ये जो सा था, जस्ट अ मिनट, हाँ हमारे पास जो सा करेक्टर्स आ गए हैं। अब हमने क्या किया, स्टेप की वैल्यू जो भी थी, ठीक है, स्टेप की क्या वैल्यू है, टू है, थ्री में से माइनस वन किया था तो टू बनी थी, तो हमने टू वाले इंडेक्स के ऊपर ये जो जो भी करेक्टर है ए उसको पेंड करवा दिया। अब टू वाला इंडेक्स कौन सा बन रहा है हमारे पास अरे के अंदर, जीरो वन और टू, वाई वाला बन रहा है, तो वाई के साथ जब ए को कंकैटिनेट करवाएंगे तो वो इस तरह आ जाएगा, ठीक है ना, यहाँ पे वाई और ए साथ आ जाएगा। तो अब क्या किया, वाई और ए साथ आ गया, तो मजीद दोबारा से यही चेक किया क्या हमारा जो सा इन बाउंड तो नहीं हो गया, मतलब दोबारा से आउट बाउंड तो नहीं हो गया। हमने इनिशियली तो यहाँ तक अभी यही कहा है ना कि आउट ऑफ बाउंड हो गया है, तो हमने ये चेक किया दोबारा से कि अब बैक की तरफ आउट ऑफ बाउंड को चेक करना था कि हमारा जो है इंडेक्स है फोर है, उसका मॉडुलस लिया थ्री के साथ, क्या ये जीरो देगा? नहीं जीरो देगा, वन देगा, ठीक है।
ये इसका भी हम चेक करके देख सकते हैं कि थ्री वन ज़ार थ्री तो फोर माइनस थ्री करेंगे तो वन रिमाइंडर आ रहा है। तो ये कंडीशन ट्रू नहीं हो रही। It means हमारा बैक की तरफ़ अभी आउट ऑफ़ बाउंड नहीं हुआ अभी। पहले हम जब जा रहे थे तो तब हम इंक्रीमेंट की तरफ़ जा रहे थे और ये चेक करें कि आउट ऑफ़ बाउंड हायर की तरफ़ तो नहीं हो गया। अब ये चेक कर रहे हैं कि बैक की तरफ़ तो नहीं आउट ऑफ़ बाउंड होने वाला। ठीक है, ये काम चेक करने वाले हैं। तो क्योंकि ये कंडीशन नहीं रन होगी तो यहाँ पे आएँगे। तो ये जो हमारी आउट ऑफ़ बाउंड ट्रू है तो ट्रू का नॉट लेंगे तो फॉल्स होगा। तो ये कंडीशन भी नहीं रन होगी तो हमारा एल्स होगा तो एल्स क्या करेगा जस्ट स्टेप में से माइनस वन एक कर देगा तो टू की बजाय दोबारा से वन हो गया। अब हमारा जो सा दोबारा से न्यू एलिमेंट उठाया जाएगा इसके अंदर से अरे के अंदर से, जो कि फाइव और एल है, ठीक है? यहाँ पे हमारे पास फोर और ए की बजाय फाइव और एल आ गया। अब हमने क्या किया, जो भी स्टेप की वैल्यू थी उसके ऊपर करेक्टर तो अपेंड करवा दिया स्टेप की क्या वैल्यू है वो वन है। ठीक है वन नंबर वाला इंडेक्स हमारे पास ए बन रहा है ए के साथ हमने एल को लगा दिया, ठीक हो गया। तो अब जब हम ए के साथ एल लगा दिया ना, हमने दोबारा से चेक किया, क्या ये लोअर लिमिट को तो नहीं दोबारा पहुँच गया? मतलब जो सा इंडेक्स था हमारा इंडेक्स कौन सा, अब हमारा इंडेक्स जो सा वो फाइव है, ठीक है फाइव का मॉडुलस लिया थ्री के साथ, ठीक है फाइव मॉडुलस थ्री लेंगे तो टू आंसर आएगा तो दोबारा से हमारी ये कंडीशन ट्रू नहीं होगी इस दफ़ा पे भी, ठीक है it means हम अभी भी लोअर लिमिट पे नहीं पहुँचे भी। दरमियान में ही कहीं है, ठीक है? तो हमारी ये कंडीशन दोबारा नहीं ट्रू होगी तो नॉट ऑफ़ बाउंड को जब चेक करेंगे तो वो ट्रू का नॉट लेंगे तो ये भी नहीं चेक रन होगा क्योंकि फॉल्स आएगा तो एल्स क्या करेगा? एल्स जो है वो ज़ीरो कर देगा, ठीक है? अब दोबारा से हम क्या करेंगे? दोबारा से एलिमेंट उठाएँगे, यहाँ से एलिमेंट को उठाया सिक्स और आई को, ठीक है? हमारे पास जो एलिमेंट अब आया वो सिक्स आया और साथ आई आया। इंडेक्स के अंदर सिक्स था और करेक्टर के अंदर आई है। स्टेप की क्या वैल्यू है? स्टेप की वैल्यू ज़ीरो है, ठीक है? ज़ीरो के ऊपर हमने ये करेक्टर अपेंड करवा दिया। आई था तो आई करेक्टर को हमने इधर अपेंड करवा दिया ज़ीरो वाले के ऊपर, पी आई यहाँ पे बन गया, ठीक है? तो यहाँ पे क्या हुआ? यहाँ पे हमारे पास जो सी है ना वैल्यू अभी तक कंकैटिनेट हुई। अब हमने ये चेक करना है क्या ये लोअर लिमिट को पहुँच गया है जो इंडेक्स था। तो हमने यहाँ पे ज़ीरो का मॉडुलस लिया थ्री के साथ, ठीक है? तो ये दोबारा से ज़ीरो दे देगा। It means हमारी लोअर लिमिट अचीव हो गई है, ठीक है? ये हमारा आंसर ज़ीरो दे देगा। तो जब भी क्योंकि ये लोअर लिमिट अचीव हो गई है ना तो अब हमने क्या करना है, ये कंडीशन हमारी ये ट्रू हो जाएगी। तो ट्रू होने का मतलब ये है कि आउट ऑफ़ बाउंड दोबारा से क्या कर दो, चेंज कर दो, कि वो पहले ट्रू था तो ट्रू की बजाय क्या कर दो, फॉल्स कर दो, ठीक है? तो वो दोबारा से हमारी ये आउट ऑफ़ बाउंड क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। ट्रू की बजाय यहाँ पे फॉल्स आ जाएगा।
ठीक हो गया। तो जब हमारा, क्योंकि ये फॉल्स हो गया ना तो तुम्हारा ये कोड चेक होगा तो आउट ऑफ बाउंड फॉल्स का नॉट लेंगे तो ट्रू हो जाएगा। तो ये क्या हो गया, स्टेप के अंदर दोबारा से इंक्रीमेंट होना शुरू कर देगा, जीरो से वन हो जाएगा, ठीक है। तो अब दोबारा से हम वही काम दोबारा से चेक करना है कि ये एलिमेंट उठाना है, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो कंकैटिनेट करवा दे रहे जो भी स्टेप की वैल्यू होगी उस जगह पे। वन था तो वन के साथ हमने ये एस को कंकैटिनेट करवा दिया, ठीक है। फिर चेक क्या करना है, क्या ये जो सा इंडेक्स है ये वाला सेवन, ये आउट ऑफ बाउंड तो नहीं हो गया, मतलब अब इंक्रीमेंट की तरफ वाली लिमिट, हायर लिमिट को तो नहीं पहुंच गया। तो हमने जब इसका चेक करेंगे तो ये दोबारा से ट्रू नहीं होगा, ठीक है। मतलब यहाँ पे अब हम सेवन मॉडुलस थ्री लेंगे तो ये जो सा हमें वन रिटर्न करेगा, तो ये दोबारा से ट्रू नहीं होगा। तो it means ये कंडीशन हमारी दोबारा से यहाँ पे एग्जीक्यूट नहीं होगी यहाँ पे, ठीक है। तो एग्जीक्यूट नहीं होगी तो फॉल्स का जब नॉट लेंगे तो वो ट्रू होगा, तो स्टेप के अंदर दोबारा से एक इंक्रीमेंट हो जाएगा जो कि टू होगा, ठीक है। तो जब ट्रू होगा तो ये हमारा जो सा कोड यहाँ पे तो एग्जीक्यूट एल्स नहीं होगा। दोबारा से हम यहाँ पे आएंगे तो ये वाला एलिमेंट उठाएंगे एट एच, ठीक है। तो काम वही करना है कि टू वाले इंडेक्स के ऊपर जो भी करेक्टर था उसको अपेंड करवा देना है। यहाँ पे टू वाले इंडेक्स पे हमने अपेंड करवा दिया एच को, और साथ क्या किया, ये वाला करेक्टर चेक कर लिया, एट क्या हायर लिमिट को तो नहीं पहुंच गया, अपर लिमिट जोन सी है। तो यहाँ पे एट को जब मॉडुलस थ्री से लेंगे ना ये टू आंसर देगा। तो ये कंडीशन हमारी दोबारा से ट्रू नहीं हो रही यहाँ पे, ठीक है। तो क्योंकि ये ट्रू नहीं ना हो रही दोबारा से ही, तो it means हमारा ये कोड दोबारा नहीं एग्जीक्यूट होगा, जस्ट सेकंड if जो सी है ना ट्रू हो जाएगी, ठीक है। क्योंकि फॉल्स का नॉट लेंगे तो वो स्टेप में वन इंक्रीमेंट हो जाएगा, थ्री आ जाएगा, तो एल्स नहीं चलेगी। तो आप दोबारा से हम पहले एलिमेंट उठाएंगे, स्टेप की क्या वैल्यू है, थ्री है, उस जगह पे क्या करेंगे, ये वाली वैल्यू जो है ना कंकैटिनेट करवा देंगे, ठीक है। तो हमने यहाँ पे ये कंकैटिनेट करवा दिया। दोबारा से यही चेक करेंगे क्या ये नाइन अपर लिमिट को तो नहीं पहुंच गया। तो जब नाइन का मॉडुलस लेंगे ना थ्री के साथ तो ये हमें जीरो दे देगा, ठीक है। नाइन का मॉडुलस जब लेंगे तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, ठीक है। तो ये हमें आंसर जो है वो जीरो दे रहा है, ये रिमाइंडर हमारा। तो it means हमारी ये कंडीशन अपर लिमिट को रीच कर गई है। तो it means हमने क्या किया, आउट ऑफ बाउंड दोबारा क्या किया, चेंज कर दिया कि हमारा पहले ट्रू था तो ट्रू की बजाय क्या किया, दोबारा से फॉल्स कर दिया। अ, नहीं फॉल्स था, फॉल्स की बजाय दोबारा से ट्रू कर दिया। ये आउट ऑफ बाउंड हमारा फॉल्स था, फॉल्स की बजाय दोबारा से क्या कर दिया, ट्रू कर दिया कि आउट ऑफ बाउंड पे पहुंच गया दोबारा से अपर लिमिट पे, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, जब हमारी ये ट्रू की ज-, जब नॉट लेंगे तो ये उल्टा हो जाएगा कि स्टेप में अब मजीद इंक्रीमेंट नहीं करना, बैक की तरफ आना है, ठीक है। It means ये तो ट्रू हुई थी हमारी, अब, अब ये वाली ट्रू नहीं हुई भी, ठीक है, ये वाली ट्रू नहीं हुई, तो it means हमारा एल्स वाला कोड रन होगा तो हमारी स्टेप के अंदर से डिक्रीमेंट होना शुरू हो जाएगा, ठीक हो गया।
यहाँ पे अब हमारा डिक्रीमेंट हो गया है, थ्री में से टू आ गया। अब हमने दोबारा से टेन को उठाया, ठीक है, मतलब टेन और आर को। तो टेन और आर को उठाएँगे तो पहले तो हमारा स्टेप जो भी था टू है, टू वाले इंडेक्स के ऊपर जो भी एलिमेंट है आर है, उसको हमने क्या किया, एलिमेंट यहाँ पे लगा दिया, ठीक है। ये अब इस जगह के अंदर है, ये सारा जो है आर हमने लगा दिया। दोबारा से चेक किया क्या ये लोअर लिमिट को तो नहीं पहुँच गया, तो लोअर लिमिट को चेक करने की कंडीशन वही है कि टेन का मॉडुलस लिया थ्री के साथ, ठीक है, और ये हमने चेक कर लिया, ये जीरो के इक्वल नहीं आता अभी, ठीक है। हमारी ये कंडीशन ट्रू नहीं होगी, हम हम अभी लोअर लिमिट पे नहीं पहुँचे अभी, दरमियान में ही कहीं है। तो दोबारा से हम यहाँ पे चेक करेंगे तो ये ट्रू का जब नॉट लेंगे तो फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। It means हमारा ये कंडीशन ये भी नहीं रन होगी, तो जस्ट स्टेप के अंदर दोबारा से एक और डिक्रीमेंट हो जाएगा, वन आ जाएगा। वन होगा तो हम यहाँ पे उठाएँगे, ठीक है, इलेवन और आई को, तो वन नंबर वाले के ऊपर पहले तो हम ये लगा देंगे साथ, ठीक है, और इलेवन नंबर वाला जो भी इंडेक्स होगा उसका पहले चेक करें क्या लोअर लिमिट तो नहीं पहुँच गए, ठीक है। तो लोअर लिमिट को जब हमने चेक किया तो ये दोबारा से हमें जीरो नहीं देगा, ठीक है, ये नॉट इक्वल टू जीरो होगा, तो it means हमारी ये कंडीशन दोबारा से क्या होगी, ये फॉल्स होगी। तो हम यहाँ पे जो सा ये भी फॉल्स हो जाएगा क्योंकि ऑलरेडी वो ट्रू का ट्रू था, ट्रू का नॉट लेंगे तो वो फॉल्स हो जाएगा। तो एल्स जस्ट स्टेप के अंदर डिक्रीमेंट होगा, तो स्टेप की वजह से वैल्यू वो दोबारा से जीरो हो गई। अब हमने दोबारा से जो सा ये उठाया, ठीक है, ट्वेल्व और एन, ठीक है, हमने एन को तो जोड़ दिया जीरो वाले इंडेक्स के ऊपर, ठीक है, जीरो वाले इंडेक्स के ऊपर गए तो एन को कंकेटिनेट यहाँ पे कर दिया। अब हमने कंकेटिनेट करने के बाद ट्वेल्व को चेक किया, क्या ये लोअर लिमिट तो नहीं पहुँच गए हम, मतलब लोअर वाले रो के ऊपर तो नहीं आ गए। तो हमने जब ट्वेल्व का मॉडुलस थ्री से लिया ना, तो ये क्या कर रहा है, ये हमें जीरो दे देगा। तो it means ये क्या हो रहा है, ये हम लोअर लिमिट के ऊपर पहुँच गया। तो हमने क्या किया, दोबारा से आउट ऑफ बाउंड को ट्रू की बजाय फॉल्स कर दिया कि अब आउट ऑफ बाउंड के ऊपर नहीं है अभी, दोबारा से हम ऊपर की तरफ जाना है, ठीक है। तो हमने क्या किया, आउट ऑफ बाउंड को दोबारा से फॉल्स कर दिया, क्योंकि ये फॉल्स किया था हमने, ठीक है। तो फॉल्स का जब नॉट लेंगे तो वो ट्रू हो जाएगा, तो स्टेप के अंदर दोबारा से इंक्रीमेंट होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। ये हमारी ट्रू होगी तो इंक्रीमेंट हो गया, वन वन आ गया स्टेप के अंदर। तो दोबारा से काम वही है कि ये उठाया उसको वन वाले इंडेक्स के ऊपर जो भी है एल, जी है, तो जी को कंकैटिनेट करवाया, यहाँ पे हमारा जी आ गया, और जो सी वैल्यूज है ना वो अब चेक करेंगे क्या ये हमारा आई जो सा है आ, आ, मतलब लिमिट से आगे है या आ, मतलब दरमियान में है या हायर लिमिट को अचीव हो गया है। तो क्योंकि ये हायर लिमिट को अचीव नहीं ना हुआ तो स्टेप तो इंक्रीमेंट होगा, ठीक है, बट अब यहाँ पे लूप हमारी अरे ही खत्म हो गई है, it means ये लूप ही एंड हो गया है, ठीक है। स्टेप तो चल रहा है अभी भी, बट लूप he and हो गया तो हमारा कोड ही खत्म हो गया है। तो अभी तक जो अचीव हुआ सारा ये जितना भी इतना काम करने के बाद हमें जस्ट एक ये अरे अचीव हुई है, ठीक है, जिसके अंदर सारे एलिमेंट अभी भी आ, आ तो गए हैं कि ये ज़ीरो नंबर वाली रो के एलिमेंट है, ये वन के हैं, ये टू के हैं, ये थ्री के हैं। एलिमेंट्स तो आ गए हैं बट एक स्ट्रिंग नहीं बनी हुई, ठीक है। हमें रिटर्न क्या करनी है, हमें एक रिटर्न स्ट्रिंग करनी है, ठीक है। तो अभी तक हमारे पास जो काम हुआ है वो एक अरे की शक्ल के अंदर आया है। तो यहाँ पे अगर हम चेक करें तो क्या ये सारा कुछ सेम है कि नहीं? तो हम चेक करें तो पी आई एन पहले पे है तो पी आई एन ही है, ठीक है। A L S I G Y A L S I G तो आगे वाई वाला अगले वाला शुरू हो जाता है कि वाई ए एच आर और वाई पी आई नेक्स्ट, ठीक है। तो ये हम अगर चेक करें तो सॉर्ट मतलब ऑर्डर वही है सारे का, सारी की सारी अरे का, जिस तरह एक स्ट्रिंग का होना चाहिए था, ठीक है। तो जस्ट क्या है कि एक अरे की शक्ल है। इसको अब हम दो तरीकों से कर सकते हैं, ठीक है। या तो हम इसके लिए बिल्ट इन फ़ंक्शन यूज़ कर लें, ठीक है। मैं इसको जरा इरेज कर देता हूँ क्योंकि ये वाला हमारा ना सारा काम हो गया, एक अरे अचीव हुई है एंड पे आके, ठीक हो गया। हमारे पास जो सा एंड पे आके एक अरे अचीव हुई है, ये सारी जो सी है। इसको अब आप दो तरीके हैं इसको स्ट्रिंग के अंदर कन्वर्ट करने के, या तो हम फॉर लूप सिंपल लगाएँ और सिंपल लगाने के बाद क्या करें, जो सा भी एलिमेंट है ना ये हमारा ज़ीरो इंडेक्स के ऊपर, उसको वन के साथ कंकैटिनेट करवा दें, फिर जो भी एलिमेंट बन रहा है वो टू के टू भी कंकैटिनेट करवा दें, थ्री जो थ्री आ रहा है वो थ्री भी कंकैटिनेट करवा दें और एक वेरिएबल साइड पे बना लें। या हम एक डॉट ज्वाइन का फ़ंक्शन है, बिल्ट इन फ़ंक्शन है, तो ये क्या करता है, ये ना पूरे एक अरे ले रहा होता है अपने पैरामीटर्स के अंदर, ठीक है। और ज्वाइन किसकी बेस पे करता है, ये यहाँ पे हमने उसको पैरामीटर देना होता है। अब क्योंकि मैंने कोई भी एलिमेंट नहीं ना उसको दिया अभी, इट मींस वो कोई कोई भी बीच में स्पेस नहीं देगा, ठीक है। अगर मैं उसको कहता हूँ कि एक स्पेस दो तो वो स्पेस लगा देगा, अगर मैं इसको कहता हूँ कि एक हैशटैग लगा दो तो हैशटैग लगा देगा। तो जस्ट ज्वाइन कर रहा है वो एलिमेंट्स को, लेकिन जिग ये जो सा ना, अगर हम ये चेक करें तो ये देखें, ये बीच में जो सा एक एच आ हैशटैग आ गया, ठीक है। फिर दोबारा से यहाँ पे हैशटैग आ गया है। मैं इसको ना फोर ही कर लेता हूँ क्योंकि हमने अभी फोर वाला किया है, ठीक है। तो इसको रन करके देख लेते हैं।
तो अगर हम इसको चेक करें, ये देखें, ये हैशटैग आ गया, यहाँ पे भी हैशटैग आ रहा है, यहाँ पे भी हैशटैग आ रहा है, क्योंकि मैंने यहाँ पे पैरामीटर में उसको कहा कि हैशटैग के साथ जोड़ो। लेकिन स्ट्रिंग के अंदर उसने क्या कहा, कुछ भी नहीं जोड़ना, सिर्फ़ वो वाले एलिमेंट्स को आपस में जोड़ देना है। तो उसका क्या तरीके का है जस्ट सिंपल हम ये छोड़ दे और वो ऑटोमेटिकली ज्वाइन कर देगा पूरी की पूरी अरे को, ठीक है? इस तरह ही साथ जोड़ देगा। तो उसने क्या किया, सारी की सारी अरे को जोड़ के हमें दे दिया है। ठीक हो गया? सबको क्लियर है?
जी तकरीबन।
जी सर क्लियर है। अगर किसी का कोई क्वेश्चन है कहीं से कोई चीज़ समझ नहीं आई तो आप feel free to ask the questions.
जी सर, कोई क्वेश्चन है तो वो पूछ सकते हैं, फ्रीली आस्क करें।
अच्छा, इसकी कॉम्प्लेक्सिटी हम किस तरह मेजर करेंगे अब?
इसके अगर हम कम्प्लेक्सिटी फाइंड करें ना तो कम्प्लेक्सिटी इसकी ऑफ़ एन है, ठीक है? वो किस तरह कि हमारा जो है ना, यहाँ पे ये इफ़ की तो ऑफ़ वन होती है, ठीक है? यहाँ पे ये अरे क्रिएट हो रही है, ये भी ऑफ़ वन टाइम कम्प्लेक्सिटी ले रही है, ठीक है? ये वेरिएबल्स जो बन रहे हैं, ये भी ऑफ़ वन ले रहे हैं, ठीक है? इन्यूमरेट जो फ़ंक्शन है ना, ये ऑफ़ एन के अंदर हमें ये सारा काम करके देता है, ठीक है? हम इसको खुद भी कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है, लेकिन वो बेशक बिल्ट इन भी यूज़ कर लें। सिंपल क्या करना है, एक डिक्शनरी यूज़ करनी पड़नी थी, फिर एक और फॉर लूप का इजाफा बीच में आ जाना था, ठीक है? लेकिन ये ऑफ़ एन के अंदर काम करके देते हैं हमें। फिर मजीद हम क्या कर रहे हैं, फॉर लूप लगा रहे हैं, जो कि ये पूरी की पूरी अरे के ऊपर लगा रहे हैं, ठीक है? तो वो भी क्या कर रहा है, वो वन बाय वन पूरी की पूरी अरे के ऊपर आइटरेट कर रहा है, मतलब बारी बारी एक एलिमेंट उठा रहा है। तो ये भी क्या चल रही है, कितने टाइम चल रही है, ऑफ़ एन टाइम चल रही है, ठीक हो गया। तो मजीद यहाँ पे जो सा कंकेटिनेशन हो रही है, वो जो ऑफ़ वन में हो रही है, ये सारा इफ़ की कंडीशन चेक होना ऑफ़ वन में है, ये सा, ये भी ऑफ़ वन में है। तो ये सारा कोड जो है ना, ये ऑफ़ मतलब इनर जो है वो ऑफ़ वन में चल रहा है, लेकिन फॉर लूप की वजह से ये एन टाइम रिपीट होगा, ठीक है। तो डॉट ज्वाइन जो है ना, इसको हम इसलिए काउंट नहीं कर रहे, भी काउंट कर रहे हैं तो कर भी सकते हैं, लेकिन नहीं कर रहे इसलिए कि ये बैक एंड पे जा रहा है, ठीक है। ये लीट कोड के सर्वर के ऊपर वापस रिटर्न हो रहा है, तो ये लीट कोड का काम है, ये किस तरह उसको कर रहा है, ठीक है। इसको हम इसलिए काउंट नहीं कर रहे, अगर करना चाहें तो वो कर भी सकते हैं, कोई मसला नहीं है, लेकिन इसकी भी ऑफ़ एन नहीं होती है, ठीक है। तो ओवरऑल जब हम एड अप करेंगे ना सारी, ये one plus one plus one n plus n और ये भी एन होगी, तो ओवरऑल ऑफ़ एन नहीं होगा, ठीक है। फोर एन प्लस थ्री होगा, या इनको भी काउंट करें तो फोर एन प्लस one plus one three four five six seven eight मतलब एट नाइन जो है ना लाइन वो बन रहे हैं तो ऑफ़ एन ही बनेगा वो। ठीक हो गया टाइम कम्प्लेक्सिटी जो है इसकी।
Sorry to interrupt sir time check सिर्फ अ, चार मिनट रह गए हमारे पास तो।
जी सर मैं कंप्लीट करता हूँ। इसकी टाइम कम्प्लेक्सिटी जो है वो ऑफ़ एन हो जाएगी और स्पेस कम्प्लेक्सिटी जो है वो क्योंकि हमारी जो सी है नंबर ऑफ़ रोज जो सी है डिपेंड कर रही हैं, ठीक है? इसके अंदर तीन थी तो इस वजह से ये तीन की बनी थी, ठीक है? अगर चार थी तो वो चार की बन रही थी, पाँच थी तो पाँच की बन रही थी। तो इट मीन्स ये डिपेंड कर रही है, हर क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली बन रही है, ठीक है? तो ये सर इसको मुझे भी क्लियर किया है, ये ऑफ़ वन लेगी कि ऑफ़ एन लेगी?
uh, किसमें स्पेस में?
जी सर स्पेस के अंदर।
ओ ऑफ़ एन लेगी क्योंकि आप एक नया डिक्शनरी बना रहे हो ना।
ए, ये ये तो डिक्शनरी बना रहे हैं ए, इसकी तो ऑफ़ एन होगी ठीक है ये क्योंकि एक टप्पल की तरह रिटर्न हो रहा है लिस्ट रिटर्न हो रही है ठीक है।
राइट
मैं इसकी जस्ट बात कर रहा हूँ ये वाला ऑफ़ वन लेगा कि एन लेगा ये वाला इतना कोड ये वाली लाइन।
और प्रिंट का फ़ंक्शन स्ट्रिंग को एक एक करेक्टर करके प्रिंट करता है एक साथ करता है। आई फील लाइक कांस्टेंट होगी ओ ऑफ़ वन होगी। प्रिंट की कमांड कांस्टेंट होती है।
ए, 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 नहीं सर प्रिंट नहीं मैं कह रहा अभी मैं ये जो सी ऊपर वाली अरे है ना seven number line zigzag equal to ये एक अरे डिक्लेयर हो रही है ये। ठीक है ना सर?
कांस्टेंट कांस्टेंट मल्टीप्लिकेशन है so I feel that will be constant number of rows तो एक इंटीजर वैल्यू है और वो एम्प्टी लिस्ट के साथ मल्टीप्लाई हो रही है। That should be constant
sir space कम्प्लेक्सिटी भी कांस्टेंट होगी।
मुझे भी ऐसा ही लग रहा है कि
ओ वन हो गया आई थिंक स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी इसकी। क्यों?
जिग से एंड में बनेगा क्या? कितनी नो ए ओ ऑफ़ एन होगी, क्योंकि जितना नंबर ऑफ़ रोज हैं नंबर ऑफ़ रोज इस केस में हमारे पास तीन है, लेकिन आगे हज़ार भी हो सकती है किसी और केस में तो this will be O of N space
space of N होगी।
हाँ क्योंकि ये बेसिकली हम जितने नंबर ऑफ़ रोज हैं, उतने की लिस्ट बना रहे हैं ना यहाँ पे।
हम्म।
हाँ so that will be O of N
उतने ही लिस्ट सर उतने लिस्ट नहीं बना रहे जस्ट क्या कर रहे हैं उतने मतलब लिस्ट एक ही बन रही है उतने हम एम्प्टी बॉक्सेस समझ ले बना रहे हैं ये।
बिल्कुल हाँ मैं वो कह रहा हूँ उतने लेंथ की लिस्ट बना रहे हैं। That means O of N O of N होगी।
हाँ जी।
हम्म, जी
क्योंकि एक क्योंकि एक वैल्यू एक वेरिएबल नहीं है, ये लिस्ट है उतनी लेंथ की जितना नंबर ऑफ़ रोज हैं। तो ये ओ ऑफ़ एन होगी बट हाँ ये भी हो सकता है किसी केस में कि जो स्ट्रिंग की लेंथ है और नंबर ऑफ़ रोज हैं, वो बहुत ज़्यादा डिफरेंस ना हो उनमें तो this can be O of N constant नहीं होगी ये।
ओके।
जी सर।
तो स्पेस ओ ऑफ़ एन से ऊपर नहीं जाएगी, सारी प्लस हो जाएँगी तो भी ओ ऑफ़ एन ही रहेगी।
स्पेस ऑफ़ एन होगी। क्लियर है सबको?
जी क्लियर है।
जी ठीक है, अगर इस क्वेश्चन से रिलेटेड किसी का कोई मजीद क्वेश्चन हो, कोई कंफ्यूजन हो, तो आप 8PM वाले चैनल के अंदर जो है क्वेश्चन पोस्ट कर सकते हैं और आई विल ट्राई के सर आपको आंसर कर दें उस क्वेश्चन का। तो अभी क्योंकि टाइम अप हो गया सेशन का, तो फिर हम ये सेशन एंड कर देते हैं और इंशाल्लाह फिर कल मुलाकात होगी। बहुत शुक्रिया सर, आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन प्रेजेंट किया।
शुक्रिया सर।
Thank you everyone.
ओके, अल्लाह हाफिज़।